Hello dear students, welcome, स्वागत आप सभी का। प्रिय विद्यार्थियों, आज की जो अपनी क्लास है, इस क्लास में अपन आपका जो चैप्टर है the last lesson English का जो फर्स्ट चैप्टर है, इसके अपन क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। इसका जो कंप्लीट एक्सप्लेनेशन है इसकी, वो अपन पहले जो हमने पिछले जो वीडियोस जारी किए हैं, तीन वीडियोस में हम कंप्लीट पढ़ चुके हैं, तो एक्सप्लेनेशन हमने पहले ही कंप्लीट कर दिया है और आज इसके क्वेश्चन और आंसर्स जो हैं वो अपन इस वीडियो में करने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं, देखते हैं सबसे पहला प्रश्न। यहाँ पे जो फर्स्ट क्वेश्चन है आप यहाँ पे देख सकते हैं, लिखा है क्वेश्चन पहला, ठीक है, कंप्लीट अपन इसके प्रश्न आंसर करेंगे। आ, पहला प्रश्न लिखा हुआ है कि what was Franz expected to be prepared with for school that day. तो उस दिन फ्रेंच जब स्कूल जा रहा था तो उसे किस चीज़ की तैयारी करके जानी थी, किस चीज़ को तैयार करके उसे जाना था। तो देखो लिखा हुआ है, आपको याद होगा कि फ्रेंच जब रवाना होता है तो वो कहता है कि I was late that day, और उसे जो है वो विशेष करके जो पार्टिसिपल्स के जो रूल्स थे वो याद करके जाना था। पार्टिसिपल्स पे प्रश्न पूछे जाएंगे एम हैमल के द्वारा, तो ये उसे तैयार करके जाना था, लेकिन उसे इस बारे में कुछ भी पता नहीं था, ठीक है। तो यहाँ पे आपको लिखना है कि that day Franz was expected to be prepared with participles because M Hamel his teacher, M Hamel कौन थे, उसके जो टीचर थे, his teacher had said that he would question on participles. उन्होंने कहा था एम हैमल ने कि वो पार्टिसिपल्स पर प्रश्न पूछेंगे, तो उसको जो है वो किसके क्या तैयार करके जाने की अपेक्षा की गई थी, उससे पार्टिसिपल्स को तैयार करके जाना था। आगे क्या है कि Franz did not know anything about participles, लेकिन फ्रेंच को पार्टिसिपल्स के बारे में कुछ भी पता नहीं था। इसलिए वो उसने सोचा कि एक बार तो सोचा कि जो है वो मैं आज का दिन जो है वो आउट ऑफ डोर बिता लूँ, है ना, घर से बाहर बिता लूँ। लेकिन फिर वो कहता है कि और कुछ ऐसी चीज़ें भी बताई उसने, क्या क्या चीज़ें उसे आकर्षित करती है कि दिन सुहावना था, पक्षी जो है वो चहचहा रहे थे जंगल के किनारे, प्रशियन सोल्जर्स ड्रिलिंग कर रहे थे ओपन फील्ड्स में, ये सारी चीज़ें भी उसने बताई। लेकिन फिर वो वो विरोध करता है, रेसिस्ट करता है और फिर जो है वो स्कूल की तरफ जाता है। लेकिन उसे पार्टिसिपल्स याद करके जाना था, इस बात का ध्यान रखिएगा। प्रश्न अगर बनता है कि उसे किस चीज़ के साथ तैयारी होकर के जाना था, तो आप यहाँ पे देखो लिखेंगे that day what was Franz expected to be prepared with with for school that day. तो आप यहाँ से लिखना है कि that day Franz was expected, ठीक है, यहाँ से आप लिखेंगे फ्रेंच वॉज, आगे यहाँ पे लगा देंगे आप और लिखेंगे expected to be prepared with to be prepared with participles because M Hamel his teacher had said that he would ask question on participles. Okay, चलिए दूसरा प्रश्न देखते हैं।
ये जो जो अपन क्वेश्चन आंसर्स कर रहे हैं इसकी अगर पीडीएफ आप प्राप्त करना चाहते हैं तो पीडीएफ आपको हमारे ऐप में मिलेगी। हमारा ऐप है education rise नाम से, प्ले स्टोर पर आपको मिल जाएगा। ठीक है, education rise, आप प्ले स्टोर पर टाइप करेंगे एजुकेशन, एजुकेशन की स्पेलिंग सब जानते हैं, E D U C A T I O N और आर I S E. ये हमारा जो ऐप है, वहाँ पे आपको कंप्लीट जो आपका इंग्लिश का कोर्स है, सभी सब्जेक्ट के English compulsory, Hindi compulsory, Hindi Sahitya, political science, geography, history, सबके कोर्स मिलेंगे आपको। चैप्टर वाइज ग्रामर भी इसकी मिलेगी, तो वहाँ पर आपको कंप्लीट कोर्स मिल जाएगा। इसकी संपूर्ण जो एक्सप्लेनेशन है वो मिलेगी, इसके क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे, इसके अलावा इसकी जो एम सी क्यूज है वो भी आपको वहाँ पर सब कुछ मिल जाएंगे, मॉडल पेपर वगैरह भी आपको सब वहाँ पे मिल जाएंगे, तो आप वहाँ से ले सकते हैं इन्हें। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट अपन देखते हैं दूसरा प्रश्न। यहाँ पे लिखा हुआ है कि what did Franz notice that was unusual about the school that day. उस दिन फ्रेंच ने किस क्या चीज़ नोटिस करी, क्या चीज़ उसे ऐसी दिखाई दी लगी जो कि उस दिन स्कूल के लिए अनयूजुअल थी, है ना। रोज़ अनयूजुअल का मतलब जो कि रोज़ नहीं होती थी, उसी दिन हुई थी। तो आप यह लिखेंगे कि यूजुअली, सामान्यतः क्या होता था, when school began, जब स्कूल शुरू होता था, जब स्कूल लगता था सुबह, तो there was a great bustle, तो स्कूल में बहुत ज़्यादा शोरगुल हुआ करता था ना। Great bustle, hustle and bustle एक मुहावरा भी है, तो ग्रेट बसल, तो क्योंकि आपने देखा होगा स्कूल जब शुरू होता है, बच्चे स्कूल आते हैं तो उस समय काफ़ी बच्चे शोरगुल करते हैं, हल्ला होता है, बच्चे दौड़ते हैं इधर उधर आदि आदि। Which which could be heard out in the street, ये जो हस ग्रेट बसल जो होता था इसे बाहर गली से भी सुना जा सकता था, स्कूल के बाहर की जो गलियां होती वहां से भी। लेकिन अब आप यहाँ से लिखना है, but but that day it was all very still, लेकिन उस दिन सब कुछ शांत था, ऐसी कोई भी बसल नहीं थी वहां पर, किसी प्रकार की हड़बड़ाहट नहीं थी। Everything was as quiet as Sunday morning, पढ़ा था ना आपने कि कैसा बिल्कुल क्वाइट था, कैसी शांति थी, जैसा कि संडे की मॉर्निंग को होती है। संडे की मॉर्निंग को क्यों? क्योंकि संडे को स्कूल नहीं लगता तो स्कूल एकदम शांत होता है। तो उस दिन जो है, जिस दिन ये चैप्टर जब शुरू होता है तो उस दिन की जो बात करते हैं बिल्कुल शांति थी। There was no opening and closing of desks, his classmates were already in their places, the teacher's great ruler in instead of rapping on the table was under M Hamel's arm. तो ये सारी चीज़ें थी। क्या क्या थी कि सब पूरी शांति थी। और आगे लिखा है कि anything everything was quiet as Sunday morning, there was no opening और क्लोजिंग ऑफ डेस्क। वहाँ पे डेस्क जो होते हैं ना, वहाँ पे खोलने और बंद करने की कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। उसके बाद में यहाँ पे कह रहा है कि his classmates were already in their places, जो उसके एक सहपाठी थे वो सभी अपनी अपनी सीटों पर अपनी उनकी कक्षा में बैठे थे। The teacher's great ruler instead of rapping on the table, उनके हाथ में जो डंडा होता है ना, जो एक वो जो इस स्केल टाइप होती है, जो रूलर होता है, वो रोज़ टेबल पे ऐसे बजाते थे, लेकिन उस दिन इस तरीके से नहीं बजाते, बल्कि इस तरीके से उन्होंने अपनी आर्म में उसे दबा रखा था। And was under M Hamel's arms, ठीक है। तो ये जो है एक प्रकार का एक अनयूजुअल जो परिवर्तन दिखाई दिया था वो वहां पे उस दिन था। नेक्स्ट अगला जो अपना क्वेश्चन है आप यहाँ पे देखेंगे, नेक्स्ट प्रश्न है कि what had been put up on the bulletin board. उस दिन बुलेटिन बोर्ड पे क्या चीज चिपकाई हुई थी। पुट अप का मतलब होता है लगाना, टांगना। तो उस दिन बुलेटिन बोर्ड जो था, bulletin board means notice board, okay, जो सूचना पट था, बुलेटिन बोर्ड यानी सूचना पट। तो सूचना पट पे उस दिन क्या जो है वो न्यूज़ लगी हुई थी। तो आप लिखेंगे, आपको पता है ना कि वो जो न्यूज़ थी कि भाई ये जो अल्सेस और लॉरेन जो दो डिस्ट्रिक्ट थे फ्रांस के, वो अब प्रशिया के ऑक्यूपेशन में चले गए थे, अधिकार में चले गए थे, और वहाँ पर कल से नेक्स्ट डे से जो है जर्मन भाषा पढ़ाई जानी थी। तो आप लिखेंगे कि an order had come from Berlin to teach only German in the schools of Alsace and Lorraine. क्या ऑर्डर आया था कि अल्सेस और लॉरेन जो दोनों डिस्ट्रिक्ट थे फ्रांस के, जो कि अब प्रशिया के ऑक्यूपेशन में चले गए थे, वहां पे कल से यानी नेक्स्ट डे से only German would be taught, केवल जर्मन भाषा पढ़ाई जाएगी, ठीक है। Only German in the schools of Alsace and Lorraine would be taught, ठीक है। This this notice had been put up on the bulletin board. तो ये नोटिस जो है वो उस बुलेटिन बोर्ड पे चिपकाया हुआ था। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और अगला अपना क्वेश्चन जो है यहाँ पे देखेंगे आप कि अगला जो प्रश्न है वो है what changes did the order from Berlin cause in school that day. Berlin से जो ऑर्डर आया था उस ऑर्डर ने उस दिन स्कूल में क्या क्या परिवर्तन किए। तो आप यहाँ पे लिखेंगे कि the order from Berlin had made many changes in the school that day. कई सारे परिवर्तन किए, एक परिवर्तन नहीं हुआ बल्कि कई सारे परिवर्तन हुए। क्या क्या परिवर्तन हुए? M Hamel had put on his best dress. तो पहला परिवर्तन तो ये लिखना आपको कि एम हैमेल ने अपनी जो बेस्ट से बेस्ट ड्रेस हुआ करती थी, जो कि वो संडे को पहनते थे या प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन के दिन पहना करते थे, वो ड्रेस पहनी थी। क्या क्या था उस ड्रेस में, क्या था? He is beautiful green coat, he is frilled shirt and little black silk cap. ये चीजें पहनी थी। एक तो उनका जो है वो बहुत ही सुंदर कलर का जो ग्रीन कलर का कोट था पहना था इन्होंने, जो झालरदार इनकी शर्ट थी पहनी थी, और काले कलर की छोटी सी कैप थी, ऑल एम्ब्रॉयडर्ड, है ना, ऑल एम्ब्रॉयडर्ड, सभी कसीदाकारी की हुए। तो पहला परिवर्तन तो ये था। Next, the whole school seemed so strange and solemn. पूरा का पूरा जो विद्यालय था वो बिल्कुल गंभीर और बिल्कुल अजीब लग रहा था, है ना, एकदम स्ट्रेंज था, रोज की तरह नहीं था। तो दूसरा परिवर्तन ये हुआ था, बर्लिन से जो ऑर्डर आया था उस वजह से विद्यालय पूरा का पूरा बिल्कुल बदला हुआ दिखाई दे रहा था। Next, on the back benches, जो क्लासरूम की जो पिछली सीटें थी, बैक बेंचेस थी, that were always empty, जो कि हमेशा खाली हुआ करती थी। The Village people were sitting quietly like students. तो उन बैक बेंचेस पर भी क्या था उस दिन, उस दिन गांव के लोग विद्यार्थियों की तरह चुपचाप बैठे हुए थे। तो ये तीन परिवर्तन हुए, आप ये लिखेंगे कि एक तो एम हैमेल जो उनके टीचर्स थे, लैंग्वेज टीचर, उन्होंने ब्यूटीफुल अपनी जो ड्रेस थी वो पहन रखी थी। इसके अलावा वहाँ पर क्या था कि जो गांव के जो लोग थे, है ना, वो जो वहाँ पे पिछली सीटें जो हमेशा खाली हुआ करती थी वहाँ पर बैठे थे और उस स्कूल उस दिन बिल्कुल एकदम स्टिल शांत दिखाई दे रहा था। प्रिय विद्यार्थियों, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। लेकिन अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। इसी तरीके से हम चैप्टर वाइज सारे के सारे चैप्टर्स कंप्लीट करेंगे, चैप्टर की डिटेल स्टडी करेंगे, उसकी समरी भी मिलेगी, उसके question answer करेंगे, उसके बाद अपन इसके एम सी क्यूज भी करेंगे और जो ग्रामर का पोर्शन है आपके इंग्लिश कंपलसरी का वो भी करेंगे। और ये पूरा का पूरा कोर्स अगर आप एक ही जगह पर प्राप्त करना चाहते हो, वो भी बिल्कुल मिनिमम चार्ज चार्ज पर, ओनली नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे, है ना, ओनली नाइन्टी नाइन रुपीज़ में अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारा ऐप डाउनलोड करेंगे, वहाँ पर आपको ये कोर्स पूरा का पूरा कोर्स आपको मिल जाएगा। हमारे ऐप का नाम है education rise, ठीक है, education rise नाम से प्ले स्टोर पर आपको मिलेगा हमारा ऐप। उस ऐप को जरूर डाउनलोड करिएगा। वहाँ पे आपको English compulsory, Hindi compulsory, Hindi Sahitya, history, political science और ज्योग्राफी का कंप्लीट कोर्स मिलेगा। इसके अलावा अगर आपको की कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं या फिर मुझे इस नंबर पर व्हाट्सअप या टेलीग्राम कर सकते हैं। मैं आपको नंबर यहाँ पर लिख देता हूँ। नंबर है मेरा nine zero seven nine six double two nine nine eight nine, ठीक है। इस नंबर पर आप मुझे टेलीग्राम करेंगे या फिर व्हाट्सअप करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हम लेते हैं। अगला हमारा जो प्रश्न है, हाँ दूसरा प्रश्न पर लेते हैं। दूसरा प्रश्न है, how did Franz feelings about M Hamel and school change. अब एम हैमेल की जो भावनाएं थी, नहीं फ्रेंच की जो भावनाएं थी, फ्रेंच फ्रेंच की जो फीलिंग्स थी एम हैमेल के प्रति और स्कूल के प्रति कैसे बदली? क्योंकि पहले वो एम हैमेल के बारे में कुछ और सोचता था, उसके बाद स्कूल के बारे में कुछ और सोचता था, लेकिन जैसे ही एम हैमेल ने कहा कि this is the last lesson I will taught today, मतलब आज जो मैं तुम्हें पाठ पढ़ाऊंगा वो अपना अंतिम अध्याय है, तो उसके बाद अचानक से उसकी उसकी जो फीलिंग्स थी वो बदल गई, चेंज हो गई। तो आप यहाँ पे लिखेंगे कि Franz came to know that it was the last lesson in French, ये फ्रेंच लैंग्वेज का अंतिम अध्याय है, that M Hamel would give them, जो कि एम हैमेल उन्हें पढ़ाएंगे, तो ये अंतिम अध्याय रहेगा। From the next day they will be they will they will be taught uh, taught only German and the new teacher will come tomorrow. और अगले दिन से उन्हें जर्मन भाषा पढ़ाई जाएगी और उनके जो नए टीचर है वो कल आएंगे।
हाँ, उसके बाद यहाँ पे देखिए, then he felt sorry for not learning his lessons properly and going for seeking birds eggs and sliding on Saar. तो उसके बाद उसे अचानक से जो है वो बहुत सॉरी फील हुआ कि उसने अपने लेसन्स ढंग से याद नहीं किए, और वो क्या करता था, lesson याद करने की बजाय वो जो बर्ड्स के एग्स थे, अंडे थे, उनको ढूंढने जाता था, या फिर जो सार रिवर थी, एक नदी है, उस नदी पर वो स्लाइडिंग करने, फिसलन पट्टी करने के लिए जाया करता था। इसके अलावा his books which which seemed a nuisance and a burden earlier were now old friends. जो उसकी किताबें उसे पहले भार लगती थी वो भी अब उसके पुराने दोस्त हो गए, क्योंकि अब अंतिम बार पढ़ रहा है, उसके बाद वो पढ़ नहीं पाएगा इन किताबों को। His feelings about M Hamel also changed. M Hamel के प्रति भी उसके भाव बदल गए। He forgot all about his ruler and how cranky he was, कि उनका डंडा कितना जो है वो उसे मारते थे उस डंडे से, तो उस डंडे के बारे में भूल गया, और साथ ही साथ वो कितने बदमिजाज थे, कितने कठोर व्यक्तित्व के धनी थे एम हैमेल, उसके बारे में भी वो भूल गया, क्योंकि वो भी अब कल चले जाएंगे। तो इस तरीके से उसकी फीलिंग्स जो है वो बदल गई थी। ठीक है ठीक है तो आ, हमने आज यहाँ तक किए। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसको अपन नेक्स्ट वीडियो में लेंगे, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में अगले जो क्वेश्चन है उनके साथ में, और नेक्स्ट चैप्टर भी अपन पढ़ेंगे, आपके पोइम भी पढ़ेंगे, पोइट्री वाला सेक्शन कंप्लीट करेंगे, साथ ही साथ प्रोज वाला भी करेंगे, ग्रामर भी करेंगे। तो जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, thank you.